नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम एक मॉक टेस्ट को Solve करने वाले हैं और यह मॉक टेस्ट हमारा मॉक टेस्ट नंबर 11 है। तो अगर आपने अभी तक प्रीवियस मॉक टेस्ट को नहीं दिया है तो आप प्लेलिस्ट में जाके उनको कर सकते हैं। इस वीडियो में इस मॉक टेस्ट के अंदर पूरे 100 क्वेश्चंस होंगे जो कि आपका जो एग्जाम पैटर्न है उसी पर आधारित हैं। 100 नंबर में 20 क्वेश्चन आपके हिंदी से होंगे, 40 क्वेश्चन उत्तराखंड के, 40 क्वेश्चन जीके जीएस से आपके होंगे। और जो आगामी पेपर है, चाहे वो पटवारी लेखपाल का हो, vdo vpdo का हो या फिर कनिष्ठ सहायक का हो, उन सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये आपके लिए एक प्रैक्टिस सेट के रूप में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और वीडियो के एंड में आपने अपना Score Comment करके बताना है इन 100 में से आपके यहाँ पे कितने मार्क्स बने। चलिए स्टार्ट स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, अन्वेषण में कौन सी संधि है? तो देखिए अन्वेषण में शब्द में जो ये है इसके अंदर कौन सी संधि है, तो राइट आंसर है हमारा ऑप्शन डी, यण संधि। जब हमने संधि वाला चैप्टर पढ़ा था, मैंने आपको वहां पे बताया था पहचानने के लिए कि अगर या वा वा के बाद या या वा के पहले अगर कोई आधा शब्द हो तो ज़्यादातर टाइम पे वो क्या होगी, हमारी यण संधि होगी। दूसरा प्रश्न है, किताब घर शब्द है, तो किताब घर कैसा शब्द है? राइट आंसर है हमारा यहाँ पर ऑप्शन डी, संकर शब्द। देखिए संकर शब्द वे शब्द होते हैं जो दो अलग-अलग भाषाओं के शब्दों से मिलकर बना होता है, उसे संकर शब्द कहते हैं। जैसे इसमें जो किताब है ये अरबी भाषा का शब्द है और जो घर है ये हिंदी भाषा का शब्द है। तो अलग-अलग भाषाओं के शब्दों से मिलकर आना अलग एक बना शब्द वो कहलाते हैं संकर शब्द। ठीक है, अगला प्रश्न है, सा ध्वनि है, तो सा कैसी ध्वनि है? तो देखिए जो ये सा है इसको बोला जाता है, पहले कौन सा व्यंजन है ये ये ऊष्मा व्यंजन है या संघर्षी व्यंजन इसको कहा जाता है। और यह तालव्य भी है, ठीक है, अघोष है और महाप्राण है। तो राइट आंसर होगा हमारा उपयुक्त सभी, इसका सही आंसर होगा। ठीक है, ये आपको याद रखना है। अगला है, हिंदी वर्णमाला में अंतस्थ व्यंजनों की संख्या कितनी है? तो अंतस्थ व्यंजन वे व्यंजन होते हैं जिनका उच्चारण स्वरों और व्यंजनों के बीच में होता है, उनको कहते हैं अंतस्थ व्यंजन। हिंदी वर्णमाला में इनकी जो संख्या है वो है चार। कौन-कौन से होते हैं? या, रा, ला और वा। ये हमारे क्या हैं, अंतस्थ व्यंजन हैं। और डेफिनेशन अगर आपको पूछी जाए कि उन व्यंजनों को क्या कहा जाता है जिनका उच्चारण स्वर और व्यंजनों के मध्य में होता है, उन्हें अंतस्थ व्यंजन कहते हैं। अगला है, रजनी दर्पण नाटक किसकी रचना है? तो यह जो रचना है रजनी दर्पण, ये किसका नाटक है? ये नाटक है ऑप्शन सी मनु भंडारी का। इसके अलावा इनका एक और नाटक है जो इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है, उसका नाम है बिना दीवारों का घर या बिना दीवारों के घर, ये आपको याद रखना है। ठीक है, अगला प्रश्न है हमारा, ऐषणा शब्द का अर्थ क्या होता है? तो ऐषणा शब्द इसका अर्थ होता है हमारा ऑप्शन सी अभिलाषा। और देखिए फ्रेंड्स, ये सभी जो क्वेश्चंस मैंने यहाँ पे लिए हैं ये किसी ना किसी एग्जाम में पूछे गए हैं। ठीक है, कोई यूपी पीएससी के एग्जाम में आया है, ठीक है, और कोई एसएससी के एग्जाम में आया है, कोई उत्तराखंड में ही आया है। तो सभी क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन हैं।
अगला है निम्न में से संज्ञा शब्द है, तो संज्ञा शब्द आपने पहचानना है। सही आंसर है हमारा ऑप्शन सी सभा। सभा क्या है? किसी चीज़ का नाम है, ठीक है। लोगों की मीटिंग हो रही है, उसको क्या नाम दिया गया? सभा, उसको नाम दे दिया गया। किसी भी चीज़ का नाम क्या कहलाता है? संज्ञा कहलाता है। हरा, पतला या गहरा, ये सब उसकी विशेषताएं बता रहे हैं। तो ये सारे शब्द कैसे हैं हमारे? ये विशेषण हैं। अगला है राजा भिक्षुक को दान देता है, वाक्य में कौन सा कारक है? तो राजा भिक्षुक को दान दे रहा है ना, भिक्षुक के लिए दान दे रहा है, तो इसमें हमारा कौन सा कारक होगा? सही आंसर होगा ऑप्शन बी संप्रदान कारक यहाँ पर होगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे अपद, यहाँ पे कर्म कारक भी हो सकता था। आपको यहाँ पे एक चीज़ याद रखनी है, कर्म कारक में भी जो साइन आता है वो को लगता है और यहाँ पर भी को लगा है। कर्म कारक क्यों नहीं हुआ? देखिए अगर यहाँ पे कोई क्रिया जो हमारा कर्म है, जैसे यहाँ पर भिक्षुक है, भिक्षुक के लिए कोई काम हो रहा है तो हमारा संप्रदान होगा। भिक्षुक के ऊपर अगर कोई काम हुआ होता, अगर यहाँ पे होता राजा ने भिक्षुक को मारा, अगर भिक्षुक के ऊपर कोई काम हुआ होता तो फिर हम कर्म इसको कारक मानते, ठीक है। ये दोनों में डिफरेंस था। अगर कर्म के लिए काम हो तो संप्रदान कारक, कर्म के ऊपर काम हो तो कर्म, कर्म कारक, ठीक है। चलिए अगला है पीछे पीछे चलने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा? पीछे पीछे चलने वाला इस वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा ऑप्शन बी अनुगामी। अगला है तनख्वाह किस भाषा का शब्द है? तो जो तनख्वाह है यह कौन सी भाषा का शब्द है? राइट आंसर है हमारा ऑप्शन ए, ये फारसी भाषा का शब्द है। इसके अलावा फारसी के और भी कुछ महत्वपूर्ण शब्द हैं जो आपको याद रखने हैं, जैसे कि सरकार, ठीक है। सरकार किस भाषा का शब्द है? ये हमारा फारसी भाषा का शब्द है। इसके अलावा दीवार हो गया, ठीक, हजार हो गया, गिरफ्तार हो गया, हफ्ता हो गया, चश्मा, चश्मा किस भाषा का शब्द है? तो चश्मा भी हमारा जो है फारसी भाषा का शब्द है, ठीक है। अगला है निम्न में से कौन सा तद्भव शब्द है? तो आपको यहाँ पे तद्भव शब्द की पहचान करनी है, कौन सा है। राइट आंसर है हमारा ऑप्शन डी चौदह। ये क्या है? ये एक तद्भव शब्द है। इसका तत्सम क्या होता है? इसका तत्सम होता है हमारा चतुर्दश, ठीक है। चौदह का तत्सम क्या होगा? चतुर्दश होगा। ये सारे हमारे क्या हैं? ये हमारे तत्सम शब्द हैं। अग्नि का तद्भव क्या होता है? आग होता है। फाल्गुन का फागुन होता है और शिक्षा का सीख होता है, ठीक है। अगला है लोकायतन किसकी रचना है? तो जो ये लोकायतन है ये रचना है ऑप्शन बी सुमित्रा नंदन पंत की। यह एक रचना है, ये एक काव्य है, ठीक है। और किसका काव्य है? सुमित्रा नंदन पंत का। अगला है काली घटा का घमंड घटा पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है? राइट आंसर है हमारा ऑप्शन डी यमक अलंकार। यमक अलंकार की परिभाषा क्या होती है कि जब शब्द की आवृत्ति हो और हर बार शब्द का अर्थ अलग हो। यहाँ पे जो घटा शब्द है दोनों का जो आना है, दोनों ये जो एक ही शब्द है और दो बार आ रहा है, लेकिन इसका अर्थ अलग अलग है, दोनों का अर्थ अलग अलग है। जो ये पहली बार घटा आया इसका अर्थ है बादल, ठीक है। काली घटा यानी कि काले बादल का घमंड घटा, दूसरे वाले घटा का मतलब है कम होना, ठीक है। तो एक ही शब्द दो बार रिपीट हुआ है, दोनों के अर्थ अलग हैं, ये परिभाषा होती है यमक अलंकार की।
अगला प्रश्न है, निम्न में से पत्थर का पर्यायवाची नहीं है। तो इनमें से आपने पहचानना है पत्थर का पर्यायवाची कौन सा नहीं है। राइट आंसर है हमारा ऑप्शन सी पयस। पयस किसका पर्यायवाची होता है? ये जल का पर्यायवाची होता है। इसके अलावा प्रस्तर, उपल और पाहन ये सभी हमारे पत्थर के पर्यायवाची शब्द हैं। ठीक है, जल के भी आपको कुछ पर्यायवाची शब्द याद रखने हैं, आप इनको लिख सकते हैं, जैसे कि सारंग। सारंग किसका पर्यायवाची शब्द है? ये हमारे जल का है। इसके अलावा शलील, ये भी जल का पर्यायवाची है। वारी और नीर, ये सभी महत्वपूर्ण हैं जो कि जल के हैं। अगला है तोड़ती पत्थर कविता के कवि कौन है? तो तोड़ती पत्थर किसकी रचना है? ये रचना है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर है। अगला है ठिठुरता हुआ गणतंत्र, इस व्यंग्य संग्रह के व्यंग्यकार कौन है? तो दो प्रश्न आपके यहाँ से बने। पहला, ठिठुरता हुआ गणतंत्र किस विद्या की रचना है? तो यह एक व्यंग्य है। किसका व्यंग्य है? ये व्यंग्य है हरिशंकर परसाई का। ऑप्शन बी हमारा सही आंसर है। ठीक है, ठिठुरता हुआ गणतंत्र किसकी रचना है? हरिशंकर परसाई का। अगला है, यदि कोई पत्र सभी संबंध कार्यालयों को प्रेषित किया जाता है तो उसे क्या कहते हैं? यानी कि कोई एक पत्र है, कोई एक लेटर है जो कि सभी डिपार्टमेंटों को दिया जाना है, उस पत्र को कहा जाता है परिपत्र, इंग्लिश में कहते हैं सर्कुलर। ठीक है, और ये प्रश्न आपको ऐसे भी देखने को मिल सकता है एग्जाम में कि अगर कोई सरकार, केंद्र सरकार सभी राज्यों को एक पत्र लिखे, एक ही पत्र लिखे, सभी राज्यों के पास जो जाए, उस पत्र को क्या कहते हैं? उसे सर्कुलर कहते हैं। ठीक है, परिपत्र। बहुत जल्दी हम लेटर राइटिंग के ऊपर भी अपनी सीरीज को शुरू करेंगे ताकि आपका ये वाला पोर्शन भी अच्छे से कवर हो जाए। इस क्वेश्चन को याद रखना, बहुत बार परिपत्र पूछा गया है एग्जाम के अंदर। ठीक है, अगला प्रश्न है, अर्थ के आधार पर वाक्य के कितने भेद होते हैं? तो अर्थ के आधार पर वाक्य के आठ भेद होते हैं। कौन-कौन से होते हैं आपने पढ़े होंगे, विधानवाचक, निषेधवाचक, आज्ञावाचक, इच्छावाचक, संदेहवाचक, ये सभी क्या हैं? अर्थ के आधार पर वाक्य के भेद हैं। कुल मिलाकर आठ होते हैं। अगर आपको पूछा जाता रचना के आधार पर वाक्य के कितने भेद होते हैं, तो रचना के आधार पर तीन भेद होते हैं। कौन-कौन से? सरल वाक्य, मिश्र वाक्य और संयुक्त वाक्य। अगला है, महादेवी वर्मा का प्रथम काव्य संकलन कौन सा है? तो महादेवी वर्मा को लेकर क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा बन रहे हैं एग्जाम में और ईयर भी पूछे गए हैं, तो वहीं से मैंने इस क्वेश्चन को लिया। महादेवी वर्मा का जो प्रथम काव्य संकलन है वो है ऑप्शन ए निहार। देखिए जो इन्होंने निहार लिखा, ये लिखा था 1930 में। जो इन्होंने ये दीपशिखा लिखा, ये लिखा 1942 में। इनको साल याद रखना, उत्तराखंड में पूछे जा चुके हैं। रश्मि जो इनका काव्य संग्रह है ये इनका 1932 में आया और नीरजा ये आया इनका 1934 में। इसके अलावा एक और आता है, आता है इनका सांध्य गीत जो कि 1936 में आया।
और यहाँ पे अगर आप दीपशिखा की जगह पे सांध्या गीत करें तो सांध्या गीत, निहार, रश्मि और नीरजा, इन चारों को मिलाकर इनका एक संग्रह बना जिसका नाम रखा यामा। तो यामा को लेकर ही इन्हें बाद में 1982 में ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया। तो ये सारी बातें आपको याद रखनी है। पिछली बार पूछा गया था कि यामा में इनका क्रम आपको लगाना था कि कौन कब कब प्रकाशित हुआ, तो मैंने आपको सभी के साल बताए, अब आपको ये सारे याद हो जाएंगे, ठीक है। और महादेवी वर्मा को आधुनिक मीरा भी कहा जाता है, ये भी याद रखना, ठीक है। अगला है समाचार का बहुवचन दिए गए विकल्पों में से कौन सा है? तो समाचार का बहुवचन कुछ नहीं होता, समाचार ही होता है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। इसका बहुवचन एक वचन सब यही है, ये खुद में ही बहुवचन है। अगला है हमारा निम्न में से किसे जौहार क्षेत्र का प्रवेश द्वार कहा जाता है? अभी हमने जिला वाइज सीरीज पढ़ी, उसमें पिथौरागढ़ में इस क्वेश्चन को हमने करा था। जौहार क्षेत्र का प्रवेश द्वार कहा जाता है मुनस्यारी को, ठीक है। और वहाँ पे हमने ये भी पढ़ा था कि जो थल केदार है ये भी पिथौरागढ़ में है और इसी का अन्य नाम क्या है, केदारज्यू के नाम से भी इसे जाना जाता है। अगला है राज्य की लोक भाषा में फिल्मों का निर्माण कब से शुरू हुआ? तो राज्य की लोक भाषाएं यानी कि जो गढ़वाली और कुमाऊनी है, इनमें फिल्मों का निर्माण कब से शुरू हुआ? तो राइट आंसर है हमारा ऑप्शन बी 1983। 1983 में राज्य की पहली फिल्म बनी थी जगवाल, ठीक है। ये किस भाषा की फिल्म थी? ये थी गढ़वाली भाषा की फिल्म जो कि बनी 1983 में। इसके निर्माता का आपको नाम याद रखना है क्योंकि पहली फिल्म है। इसके निर्माता थे पारेश्वर गौड़, ठीक है। इसके बाद कुमाऊनी की अगर आपको पूछा जाए कुमाऊनी की पहली फिल्म कौन सी है कुमाऊनी भाषा की, तो वो है मेघा आ, ठीक है। ये कुमाऊनी भाषा की है, गढ़वाल की पूछेगा तो जगवाल। अगला प्रश्न है इनमें से मोहम्मद बिन तुगलक का वास्तविक नाम क्या था? तो आपने बताना है मोहम्मद बिन तुगलक का वास्तविक नाम। देखिए इसका जो वास्तविक नाम था एक था जूना खान, इस नाम को आप जानते होंगे जूना खान, लेकिन आपको अब ये क्वेश्चन भी देखने को मिल सकता है उलूग खान भी इसी का एक नाम था, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। जो मोहम्मद बिन तुगलक था इसके दो नाम आपको याद रखने हैं, उलूग खान भी कहा जाता है और जूना खान या जौना खान भी इसको कहा जाता है, ठीक है। ये जो गद्दी पर बैठा था ये बैठा था 1325 से लेकर 1351 तक ये दिल्ली का सुल्तान रहा। इसी ने अपनी राजधानी कहाँ स्थापित करी थी पूछी जाती है, तो अपनी राजधानी ये देवगिरी में लेकर गया, ठीक है। और देवगिरी का नाम क्या रखा, दौलताबाद। और इसी ने तांबे के सिक्के भी शुरू किए थे। अगला है तंजावर का राजराजेश्वर शिव मंदिर किस चोल शासक ने बनवाया था? तो राजराजेश्वर शिव मंदिर कहाँ पर है? ये तंजावर में है और इसका निर्माण करवाया था राजराज प्रथम ने, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। कई बार सीधा क्वेश्चन ऐसे बन जाता है कि जो तंजावुर में राजराजेश्वर मंदिर है ये किसको समर्पित है, तो ये शिव जी को समर्पित है। अगला प्रश्न है बौराणी मेला किस जनपद में लगता है? बौराणी मेला ये लगता है हमारा पिथौरागढ़ जनपद में। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर है। हाफ नेल्सन शब्द का शब्द किस खेल से जुड़ा है? तो ये क्वेश्चन उत्तराखंड में पूछा जा चुका है। हाफ नेल्सन ये जुड़ा है कुश्ती से। ऑप्शन बी हमारा सही आंसर है, ठीक है।
अगला प्रश्न है, किस जनजाति में विवाह पूर्व सांग जांगी संस्कार होता है? तो विवाह से पहले सांग जांगी संस्कार कौन सी जनजाति में किया जाता है? राइट आंसर है हमारा ऑप्शन डी, राजी जनजाति में। और इन्हीं में एक और संस्कार भी है जिसे कहा जाता है पिंठा संस्कार। ये दोनों संस्कार किससे संबंधित हैं? राजी जनजाति से संबंधित हैं। अगला है, टोंस नदी पर बांध बनाने हेतु उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश के मध्य समझौता कब हुआ? तो देखिए, टोंस नदी पर डैम बनाने के लिए इन दोनों का समझौता हुआ, क्योंकि टोंस नदी ही उत्तराखंड और हिमाचल की सीमा भी बनाती है। यहाँ से आप इसको भी याद रखें। समझौता कब हुआ? ये हुआ 2015 में, जून 2015 में ये समझौता हुआ था। अगला है, नेत्रानी द्वीप किस राज्य में स्थित है? इसको किस कर देना। नेत्रानी द्वीप जो है यह कर्नाटक के समीप में स्थित है, कर्नाटक के अधिकार क्षेत्र में ये आता है। तो नेत्रानी द्वीप कहाँ पर है? ये कर्नाटक में स्थित है। और कौन से सागर में अगर पूछेगा तो ये अरब सागर में है, ठीक है। अगला है, एवरेस्ट पर चढ़ने वाले राज्य के प्रथम व्यक्ति कौन थे? तो माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाले राज्य के पहले व्यक्ति थे हरीश चंद्र रावत। और अगर पूछेगा पहली महिला कौन थी तो बछेंद्री पाल पहली महिला थी, ठीक है। प्रथम व्यक्ति पूछा है हरीश चंद्र रावत। अगला प्रश्न है हमारा, किस अधिनियम के तहत चीन के साथ व्यापार करने का कंपनी का एक अधिकार समाप्त हो गया था? तो चीन के साथ कंपनी के एकाधिकार को खत्म कर दिया था 1813 का जो चार्टर अधिनियम आया। लेकिन चाय की जो व्यापार होता था, चाय का जो बिजनेस होता था, उसको लेकर कंपनी को एक अधिकार प्राप्त था। बाकी सभी जो उसके व्यापार होते थे उसका खत्म कर दिया था, ठीक है। अगला है, सलाल हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट किस राज्य में स्थित है? तो देखिए, जो ये सलाल हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है, इंपॉर्टेंट है, ये स्थित है जम्मू कश्मीर में। जम्मू कश्मीर में यह चेनाब नदी के ऊपर स्थित है, ये आपको याद रखना है। और जो सिंधु जल समझौता हुआ था उसके तहत भारत ने जो अपना पहला पावर प्रोजेक्ट बनाया जम्मू कश्मीर में, वो यही है सलाल हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट। किस पर है ये? चेनाब नदी पर है। अब देखिए, सिंधु जल समझौता के बारे में भी आपको पता होना चाहिए, ये होता है 1960 में। सिंधु जल समझौता कब होता है? 1960 में। इसके तहत छह नदियां थी जिनका बंटवारा किया गया तीन तीन में, जिसमें तीन नदियां भारत को दी गई, तीन नदियां पाकिस्तान को दी गई। भारत को कौन कौन सी नदियां मिली? ब्यास, रावी और सतलज। ये तीन नदियां भारत को दी गई, इनका 80% जल भारत प्रयोग करेगा, 20% पाकिस्तान। पाकिस्तान को तीन नदियां दी गई, सिंधु, चेनाब और झेलम, जिसमें 80% पाकिस्तान यूज करेगा और 20% भारत। अगला प्रश्न है, कस्तूरी मृग की राज्य में कितनी प्रजाति पाई जाती है? तो कस्तूरी मृग की उत्तराखंड के अंदर कितनी प्रजातियां पाई जाती हैं? राइट आंसर है ऑप्शन सी, चार प्रजातियां पाई जाती हैं। और कस्तूरी मृग का प्रिय भोजन क्या होता है? केदार पाती होता है। और मोनाल का प्रिय भोजन आलू होता है, ठीक है, दोनों में कंफ्यूज मत होना।
अगला है अंतरिम विधानसभा में कुल सदस्यों की संख्या कितनी थी? तो देखिए जो अंतरिम विधानसभा बनी थी, अंतरिम विधानसभा का जब गठन हुआ उसमें कुल सदस्य थे कितने? 30 सदस्य उस समय यहाँ पर थे, ठीक है। और उस समय जो अध्यक्ष बनाए गए विधानसभा के अध्यक्ष वो कौन बनाए गए थे? अंतरिम विधानसभा के वो बनाए गए थे प्रकाश पंत। राज्यपाल कौन बनाए गए थे? सुरजीत सिंह बरनाला उत्तराखंड के प्रथम राज्यपाल थे। और पहले मुख्यमंत्री कौन बनाए गए? नित्यानंद स्वामी बनाए गए, ठीक है। ये सारी बातें हैं, याद रखनी है। अगला है कृष्णा नदी कहाँ गिरती है? तो देखिए कृष्णा नदी एक इंपॉर्टेंट नदी है दक्षिण भारत की और ये कहाँ पर गिरती है? ये बंगाल की खाड़ी में गिरती है। अब बात आती है कृष्णा नदी का उद्गम कहाँ से होता है? तो देखिए कृष्णा नदी महाबलेश्वर से निकलती है और यहाँ से पांच नदियाँ निकलती हैं। पांचों का नाम आपको याद होना चाहिए। कौन कौन सी? एक आती है कृष्णा, इसके अलावा सावित्री और गायत्री, ये दोनों नदियाँ आती हैं, वेन्ना और कोयना, ये चार नदियाँ और एक वही कृष्णा नदी। ये पांचों नदी कहाँ से आती है? महाबलेश्वर से आती हैं, ठीक है। अगला है पर्वतवाणी समाचार पत्र कहाँ से प्रकाशित होता था? तो पर्वतवाणी समाचार पत्र ये प्रकाशित होता था उत्तरकाशी से, पीताम्बर जोशी के द्वारा ये प्रकाशित होता था। 1974 में इसकी शुरुआत की गई। अगला प्रश्न है हमारा, उत्तर वैदिक काल में किस देवता को सर्वोच्च स्थान प्राप्त था? तो देखिए ऋग्वैदिक काल में जो प्रमुख देवता थे वो थे इंद्र, ठीक है, लेकिन उत्तर वैदिक काल में प्रमुख देवता बन गए थे प्रजापति। ऑप्शन सी, सी हमारा सही आंसर है। अगल, अगला है हमारा खगोलीय पिंड जिनमें अपना प्रकाश एवं ऊष्मा नहीं होती उन्हें क्या कहा जाता है? तो ऐसे खगोलीय पिंड जिनमें अपना प्रकाश नहीं होता इन्हें ग्रह कहा जाता है, यानी कि प्लैनेट्स इनको कहा जाता है। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर है। अगला प्रश्न है हमारा, उत्तराखंड ने अपना पंचायती राज अधिनियम कब लागू किया था? उत्तराखंड ने अपना जो पंचायती राज अधिनियम लागू किया ये किया 4 अप्रैल 2016 में, ठीक है। और एक और चीज़ आपको इससे याद रखनी है, ये तो हो गया कि 4 अप्रैल 2016 में अधिनियम यहाँ पे लागू किया, लेकिन जब उन्होंने अपने पंचायती सिस्टम में उत्तराखंड में पंचायती उसमें चुनावों में 50% आरक्षण महिलाओं को दिया गया है, ये कब दिया गया? तो ये दिया गया था 2008 में, ठीक है। मुख्यमंत्री कौन थे? भुवन चंद्र खंडूड़ी उस समय उत्तराखंड के मुख्यमंत्री थे। अगर बात करेगा उत्तराखंड में कुल नगर पालिकाओं की, तो नगर पालिकाएं भी आपको याद रखनी है, ठीक है, पंचायती सिस्टम से संबंधित है, ठीक है। कितनी नगर पालिकाएं हैं यहाँ पर? 41 है। नगर पंचायत कितनी है? 43 है। और नगर निगम कितने हैं? 8 हैं। बहुत जल्दी एक कंप्लीट वीडियो में लेके आऊँगा आप लोगों के लिए, जिसमें उत्तराखंड के पंचायती राज अधिनियम से या पूरा जो पंचायती सिस्टम है, जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं उनको हम वहाँ पे कवर करेंगे, ठीक है।
अगला है, आयुर्वेद विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? तो आयुर्वेद विश्वविद्यालय ये स्थित है देहरादून में और इसकी स्थापना की गई थी 2009 में, ठीक है, ये भी याद रखना। अगला है, चार मुख्य दिशाओं उत्तर, दक्षिण, पूर्व और पश्चिम, इनको क्या कहा जाता है? तो ये क्वेश्चन एसएससी ने अपने एग्जाम में पूछा था और एमटीएस लेवल में पूछा था, ठीक है। तो इसका जो आंसर है ये है हमारा ऑप्शन बी, प्रधान बिंदु, इसका सही आंसर है। अगला है, अल्मोड़ा के किस मंदिर से इस क्षेत्र में यक्षों के निवास की पुष्टि होती है? तो अल्मोड़ा का कौन सा मंदिर यक्षों के निवास की पुष्टि करता है? सही आंसर है जाखन देवी मंदिर, ये हमारा सही आंसर है और कई बार रिपीटेड क्वेश्चन है। कत्यूरी शासनकाल में तहसीलदार को क्या कहा जाता था? तो कत्यूरी शासनकाल में तहसीलदार को कुलचारिक कहा जाता था। राइट आंसर है हमारा ऑप्शन डी हमारा सही आंसर है, ठीक है। प्रतिहार कौन होते थे? प्रतिहार होते थे वहां पे द्वार रक्षक, ठीक है, जो दरवाजे के रक्षक होते थे उन्हें प्रतिहार कहते थे, और जो गढ़ रक्षक होते थे, पूरे गढ़ की रक्षा करते थे, उन्हें कोटपाल कहते थे, ठीक है। बहुत जल्दी हम कत्यूरी शासन, अभी हमारी वीडियो नहीं आई है तो कत्यूरी वंश की भी कंप्लीट वीडियो आने वाली है, ठीक है फ्रेंड्स। अगला है 1850 के दौरान ब्रिटेन कहलाने लगा था। तो ये क्वेश्चन भी एसएससी के द्वारा पूछा जा चुका है, वहीं से मैंने इस क्वेश्चन को लिया, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 1850 के दौरान ब्रिटेन को दुनिया का कारखाना कहा जाने लगा था, क्योंकि पूरी दुनिया में ब्रिटेन ने अपने साम्राज्य स्थापित किए थे, हर जगह से वो कच्चा माल ब्रिटेन ले जाता था, फिर वहाँ पे उसका प्रोडक्शन करता था, ठीक है, उसको लेके वो बनाता था चीज़ों को। अगला है विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस ये मनाया जाता है 26 नवंबर को, ये आपको याद रखना है, ठीक है। World environment protection day, world environment day नहीं पूछा, अगर विश्व पर्यावरण दिवस होता तो ये हो जाता हमारा 5 जून, ठीक है, 5 जून हो जाता। पूछा क्या गया? पर्यावरण संरक्षण दिवस ये होता है 26 नवंबर को। अगला है सिरमोही का किला कहाँ स्थित है? तो सिरमोही का किला ये हमारे चंपावत में स्थित है, ऑप्शन सी हमारा सही आंसर है। अगला प्रश्न है भारत का कितना हिस्सा मैदानी भाग है? तो भारत का कुल 43% जो हिस्सा है वो मैदानी भाग है। अगर पूछेगा भारत का पर्वतीय भाग कितना है तो यह है लगभग 10% के करीब है, ठीक है, 10.7 के करीब है। पहाड़ी हिस्सा पूछेगा अगर तो पहाड़ी हिस्सा जो भारत का है वो है लगभग 18% के करीब है, 18 या 18.5 के करीब है ये, ठीक है। और अगर पठारी हिस्सा पूछेगा तो 27.5% के करीब है हमारा पठारी हिस्सा। ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, ये जो पूरा इनका अलग अलग क्षेत्रफल है परसेंटेज के हिसाब से, ठीक है। अगला है नशा नहीं रोजगार दो का नारा किसने दिया था? तो नशा नहीं रोजगार दो ये नारा दिया था, ऑप्शन डी हमारा सही आंसर है, इनमें से कोई नहीं। ये नारा उत्तराखंड संघर्ष वाहिनी के द्वारा उन्नीस सौ चौरासी में दिया गया था, ठीक है। और इनमें एक है तुलसी देवी, इन्होंने भी एक प्रसिद्ध नारा दिया था, पूछा जा चुका है, रो नहीं आगे बढ़ो का नारा किसने दिया? तो ये तुलसी देवी ने दिया।
अगला है, किस वर्ष उत्तराखंड क्रांति दल का विभाजन हुआ? बहुत आसान क्वेश्चन है, कई बार इसको कर चुके हैं। तो यूकेडी का जो विभाजन हुआ उन्नीस सौ सत्तासी में हुआ। विभाजन के बाद अध्यक्ष कौन बनाए गए? काशी सिंह एरी इसके अध्यक्ष बनाए गए। और उन्नीस सौ सत्तासी में ही पहली बार हरिद्वार को उत्तराखंड में शामिल करने की मांग की गई थी, या उसका जो विज्ञापन था वो राष्ट्रपति को दिया गया था। अगला है, भारतीय दलहन शोध संस्थान कहाँ स्थित है? तो भारतीय दलहन शोध संस्थान ये स्थित है ऑप्शन बी कानपुर में यह स्थित है। अगला है, भारत का मैकियावेली किसे कहा जाता है? तो देखिए, भारत का मैकियावेली ये कहा जाता है चाणक्य को। चाणक्य को विष्णुगुप्त या कौटिल्य के नाम से भी जाना जाता है। चंद्रगुप्त मौर्य का ये प्रधानमंत्री था और मौर्य वंश का ही ये समकालीन था। ठीक है, पूछा भी जाता है कि चाणक्य किसके समकालीन था या फिर इसकी जो रचना है अर्थशास्त्र, तो ऐसा प्रश्न बनता है कि अर्थशास्त्र का रचयिता किसके समकालीन था? तो चंद्रगुप्त मौर्य का। एक और चीज देखिए, जो मैकियावेली है उसकी एक प्रसिद्ध रचना है, उसका नाम है द प्रिंस। द प्रिंस की तुलना की जाती है चाणक्य के अर्थशास्त्र से, तो ये भी याद रखना कि प्रिंस की तुलना किससे की जाती है? चाणक्य के अर्थशास्त्र से। अगला अगला प्रश्न है हमारा, अलकनंदा उपत्यका पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस किताब को लिखा है ऑप्शन सी शिव प्रसाद डबराल की यह किताब है। अगला है, कालबेलियाई किस राज्य का प्रसिद्ध नृत्य है? अभी कुछ टाइम में, पिछले कुछ टाइम से लगभग हर एग्जाम में यह प्रश्न पूछा जा रहा है, कालबेलिया किस राज्य का प्रमुख नृत्य है? तो ये है हमारे राजस्थान का एक प्रमुख नृत्य है कालबेलिया। अगला है, डाक विभाग की स्थापना कब हुई थी? तो भारत में डाक विभाग की जो स्थापना की गई थी लॉर्ड डलहौजी के द्वारा की गई, उसके शासनकाल में की गई अठारह सौ चौवन में। अगला है, अल्मोड़ा में स्थित रहस्यमय घंटियों वाला मंदिर कौन सा है? तो रहस्यमय घंटियों वाला मंदिर है अल्मोड़ा का चितई मंदिर, जिसे परमोच्च न्यायालय भी माना जाता है। गोलू देवता का चितई मंदिर इसका पूरा नाम है, ठीक है, गोलू देवता को समर्पित है। अगला है, रामगंगा और गागस नदी का संगम कहाँ पर होता है? तो रामगंगा और गागस नदी इनका संगम होता है भिकियासैंण अल्मोड़ा में, ठीक है, ऑप्शन बी हमारा सही आंसर है। अगला प्रश्न है हमारा, संयुक्त राष्ट्र द्वारा किस वर्ष को अंतर्राष्ट्रीय महिला वर्ष घोषित किया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय महिला वर्ष ये मनाया गया था 1975 को, ठीक है, 1975 को घोषित किया गया। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? 8 मार्च को मनाया जाता है, ठीक है। राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? कमेंट करके आप बताएंगे। अगला है, बागेश्वर के पिंगनाथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो पिंगनाथ मंदिर जो बागेश्वर में है इसका निर्माण करवाया था ऑप्शन डी बाज बहादुर चंद ने। अगला है, हिंदू वे ऑफ लाइफ किसकी रचना है? तो हिंदू वे ऑफ लाइफ ये रचना है ऑप्शन सी सर्वपल्ली राधाकृष्णन की, जो कि भारत के पहले उपराष्ट्रपति थे और दूसरे राष्ट्रपति थे, ठीक है। और जो भारत में शिक्षक दिवस मनाया जाता है 5 सितंबर को, इन्हीं की स्मृति में मनाया जाता है, ठीक है, इन्हीं के जन्मदिन पर। अगला है, कौन सा सम्राट स्वयं को दूसरा अलेक्जेंडर कहता था? तो देखिए, सिकंदर का पूरा नाम था अलेक्जेंडर सिकंदर, तो ऐसे घुमा के भी क्वेश्चन बन सकता है। अपने आप को दूसरा अलेक्जेंडर यानी कि दूसरा सिकंदर कहता था अलाउद्दीन खिलजी। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर है।
अगला है गैरसैंण किस नदी के तट पर स्थित है? तो जो गैरसैंण है उत्तराखंड की ग्रीष्मकालीन राजधानी, यह कौन सी नदी के तट पर है? सही आंसर है हमारा ऑप्शन सी, पश्चिमी रामगंगा के तट पर यह स्थित है। गैरसैंण को राजधानी कब घोषित किया गया था ग्रीष्मकालीन? तो 4 मार्च 2020 को इसको राजधानी घोषित किया गया। अगला है चौबटिया राजकीय उद्यान की स्थापना कब की गई? तो चौबटिया राजकीय उद्यान इसकी स्थापना अठारह सौ उनहत्तर में की गई थी। अगला प्रश्न है लच्छा नामक आभूषण कहाँ पर पहना जाता है? तो लच्छा नामक आभूषण ये पहना जाता है कमर में, ठीक है, नहीं इसको करेक्ट करना, लच्छा नामक जो ये आभूषण है यह पैर में पहना जाता है। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर है। अगला है किसके द्वारा माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में चुने गए पाठ्य यानी कि टेक्स्ट का रंग बदल सकते हैं? तो अगर आप माइक्रोसॉफ्ट में काम कर रहे हैं और आपने जो भी लिखा उसका अगर आपको रंग बदलना है तो आप किसका प्रयोग करेंगे? सही आंसर है फॉन्ट कलर का, ठीक है, टेक्स्ट कलर नहीं होता है, फॉन्ट कलर होता है, ऑप्शन ए। अगला है ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाली पहली महिला आशापूर्णा देवी को किस साहित्य हेतु यह प्रदान किया गया था? तो देखिए ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाली प्रथम महिला कौन थी? आशापूर्णा देवी। इनको यह ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था 1976 में, ठीक है। किस भाषा की ये लेखिका हैं? ये हैं बांग्ला भाषा की, ये आपको याद रखना है। अगर बात करें पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार वो किसको दिया गया? तो पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार 1965 में जी शंकर कुरुप को दिया गया, जो कि मलयालम लेखक थे। और हिंदी का पहला अगर पूछा जाएगा तो आपको पता है 1968 में सुमित्रा नंदन पंत को दिया गया। अगला है स्वतंत्रता सेनानी अशफाक उल्ला खान की जीवनी किसने लिखी थी? तो इनकी जीवनी लिखी है हिमांशु जोशी ने, रही सही आंसर है ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है उत्तराखंड में आधुनिक शिक्षा की नींव डालने का श्रेय किसे दिया जाता है? तो उत्तराखंड में आधुनिक शिक्षा की नींव डालने का श्रेय बुद्धि बल्लभ पंत जी को दिया जाता है, ऑप्शन सी हमारा सही आंसर है। अमेरिका द्वारा हिरोशिमा पर गिराए गए परमाणु बम का क्या नाम था? तो देखिए इसको लेके क्वेश्चन कई बार बन चुका है एग्जाम के अंदर, बमों के नाम पूछ लिए जाते हैं। तो अमेरिका ने 6 अगस्त 1945 को पहला परमाणु बम गिराया था हिरोशिमा पर, जिसका नाम था हमारा यहाँ पर ऑप्शन सी सही आंसर है लिटिल बॉय। और तीन दिन बाद 9 अगस्त को उसने नागासाकी पर गिराया, जिसका नाम था फैटमैन। अगला है भारत का क्षेत्रफल कितना है? बहुत आसान क्वेश्चन है, लेकिन ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं। उत्तराखंड में उत्तराखंड का क्षेत्रफल भी कई बार पूछा जा चुका है, ठीक है, तो आपको भारत का भी याद रखना है बिल्कुल एग्जैक्ट वाला। सही आंसर है ऑप्शन बी बत्तीस हजार सत्तासी, बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर, ये भारत का कुल क्षेत्रफल है, ठीक है, बत्तीस लाख सत्तासी हजार। किस ब्रिटिश काल में खजाने पर नियंत्रण करने के लिए डबल लॉक व्यवस्था कब लागू की गई? तो ये डबल लॉक व्यवस्था थी यह विलियम ट्रेल के द्वारा लागू की गई थी 1824 में। अगला है उत्तराखंड अल्पसंख्यक दिवस कब मनाया जाता है? तो उत्तराखंड अल्पसंख्यक दिवस ये मनाया जाता है 18 दिसंबर को। और अगर पूछा जाता लोक संस्कृति दिवस कब मनाया जाता है उत्तराखंड में, तो ये 24 दिसंबर को मनाया जाता है इंद्रमणि बड़ोनी की जयंती पर।
अगला है वीर सावरकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? तो वीडी सावरकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो है यह स्थित है अंडमान निकोबार की राजधानी पोर्ट ब्लेयर में। अगला है सर्वाधिक सीमाओं वाला देश कौन सा है? तो ऐसा कौन सा देश है जो सबसे ज़्यादा देशों के साथ सीमा साझा करता है? सही आंसर है हमारा ऑप्शन बी चीन। चीन लगभग तेरह या चौदह चौदह देशों के साथ ही अपनी सीमा को साझा करता है। और अगर आपको पूछा जाता है यही प्रश्न कि दुनिया में सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा वाला देश कौन है, तो वो है कनाडा। सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा किस देश की है या सबसे ज़्यादा, वो है कनाडा की। लेकिन सबसे ज़्यादा देशों से लगने वाला कौन है, वो है चीन। और एक और प्रश्न बनता है, किस देश के साथ चीन की सबसे लंबी सीमा लगती है? जैसे भारत की बांग्लादेश के साथ लगती है, चीन की लगती है मंगोलिया के साथ। ठीक है, ये भी याद रखना है, ये भी पूछा जा चुका है। निम्न में सबसे ऊंची राजधानी किस देश की है? तो विश्व में सबसे ऊंचाई पर स्थित राजधानी है बोलिविया की। ठीक है, बोलिविया की है और इसकी राजधानी का नाम है लापास। तो आपको लापास नाम भी पूछा जा सकता है, इनमें से कौन सी राजधानी सबसे ऊंचाई पर स्थित है, वो है लापास। किसकी है? बोलिविया की। अगला है बागेश्वर के कपकोट में किन नदियों का संगम होता है? तो कपकोट कहाँ पर है, पहले भी प्रश्न जो है उत्तराखंड में पूछा जा चुका है, ये बागेश्वर में है। ठीक है, बागेश्वर की तहसील है कपकोट। और यहाँ पे किन नदियों का संगम होता है? सरयू और खीर गंगा का यहाँ पे संगम होता है। अगला है विलियम ट्रेल द्वारा ट्रेल पास की खोज कब की गई? तो विलियम ट्रेल ने खोज करी थी ट्रेल पास की, जो कि बागेश्वर और पिथौरागढ़ को जोड़ता है। इस दर्रे की खोज 1830 में की गई। अगला है गौमुख के समीप कौन सी नदी भागीरथी में मिलती है? अभी कुछ दिन पहले ही हमने इसको कवर किया है। भागीरथी में गौमुख के समीप मिलती है रुद्रगंगा। सिविल सेवा प्रतियोगिता शुरू करने वाला पहला देश कौन था? तो पूरे विश्व में सिविल सेवाएं शुरू करने वाला, उसके लिए कंपटीशन शुरू करने वाला पहला देश था चाइना। ऑप्शन सी सही आंसर है। अगला है अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो देखिए अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र पूछा जा रहा है, राइट आंसर होगा ऑप्शन डी मनीला, यानी कि फिलीपींस देश में स्थित है, मनीला में यह स्थित है। अगर पूछा जाता राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र, वो कहाँ होता? वो कटक में होता। यहाँ पे राष्ट्रीय है, ये पूछा गया अंतर्राष्ट्रीय वाला। ठीक है, केंद्र सरकार द्वारा राष्ट्रीय गंगा नदी बेसिन प्राधिकरण का गठन कब किया गया? तो जो ये प्राधिकरण है राष्ट्रीय गंगा नदी बेसिन प्राधिकरण, इसके गठन किया गया था 2008 में और 4 नवंबर 2008 को ही गंगा को राष्ट्रीय नदी भी घोषित किया गया। अगला है हेनरी रैमजे ने तराई क्षेत्रों की वन रिपोर्ट किस वर्ष तैयार करवाई थी? तो हेनरी रैमजे के द्वारा यह रिपोर्ट 1861 में तैयार कराई गई। अगला है किस नदी को भारत का जैविक मरुस्थल भी कहते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रिपीटेड क्वेश्चन है कई एग्जाम में। ठीक है, किस नदी को कहते हैं भारत का जैविक मरुस्थल? सही आंसर है हमारा ऑप्शन सी दामोदर नदी। इस दामोदर नदी को बंगाल का शोक भी कहा जाता है। कोई बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार ये पूछा गया है कि किस नदी को बंगाल का शोक कहते हैं, तो बंगाल का शोक भी दामोदर नदी को कहते हैं। भारत का जैविक मरुस्थल भी इसको कहा जाता है। और अगर पूछेगा कि किस नदी को भारत की रूर नदी, रूर नदी कहते हैं, तो वो भी दामोदर नदी को कहते हैं। ठीक है, रूर वह क्षेत्र जहाँ पे बहुत अधिक मात्रा में खनिज पाए जाते हैं। जैसे अगर पूछेगा भारत का रूर प्रदेश कहा जाता है किसे, तो कहा जाता है छोटा नागपुर पठार को। जो छोटा नागपुर का पठार है उसे भारत का रूर कहा जाता है, वहाँ पे बहुत सारे खनिज पाए जाते हैं। लेकिन अगर नदियों में पूछेगा किस नदी को भारत का रूर कहते हैं, तो वो कहते हैं दामोदर नदी को। तीन प्रश्न बन गए, भारत का रूर दामोदर नदी, इसके अलावा भारत का जैविक मरुस्थल दामोदर नदी, बंगाल का शोक दामोदर नदी। अगला है राजा खारवेल किस वंश से संबंधित था? तो देखिए ये जो राजा खारवेल था ये कलिंग का एक प्रसिद्ध शासक था और कौन से वंश का था? महामेघवान वंश, जिसे चेदी वंश भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है किस मुगल शासक ने अपनी आत्मकथा लिखी है? तो देखिए मुगलों में दो मुगल ऐसे हैं जिन्होंने अपनी आत्मकथा लिखी जो प्रसिद्ध हैं। एक था बाबर, बाबर ने अपनी आत्मकथा स्वयं लिखी है जिसका नाम था तुजुके बाबरी। बाद में हालांकि खाने खाना जो था अब्दुल अकबर के टाइम पे उसने उसका फारसी में अनुवाद किया, ठीक है, बाबरनामा के नाम से। तो बाबर की जो आत्मकथा है उसका नाम है तुजुके बाबरी, जो कि इसने तुर्की भाषा में लिखी। ये भी पूछा जाता है किस भाषा में लिखी, तुर्की में। लेकिन मुगलों की दरबारी भाषा क्या थी? फारसी। इसने अपनी लिखी किसमें है? तुर्की में, इसलिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके अलावा अगर हम बात करें हुमायूं की जो आत्मकथा है या जीवनी है, हुमायूं की जीवनी किसने लिखी है? तो वो लिखी है हुमायूं नामा गुलबदन बेगम ने। ठीक है, अकबर के लिए अकबरनामा किसने लिखी? अबुल फजल ने लिखी। और शाहजहां के लिए शाहनामा ये लिखी इनायत खान ने। ठीक है, तो इन सभी ने अपनी अपनी नहीं लिखी, दूसरों से लिखवाई। बाबर ने स्वयं लिखी और इसके अलावा जहांगीर ने जहांगीर नामा भी खुद लिखी। तिगड़ी आभूषण कहाँ पर पहना जाता है? तो तिगड़ी आभूषण यहाँ कमर में पहना जाता है और इसे ही कहा जाता है तगड़ी आभूषण भी। प्रथम गढ़वाली पद लेखक कौन थे? तो गढ़वाल के प्रथम गढ़वाली पद लेखक यहाँ पर पूछा जा रहा है। ठीक है, गढ़वाली पद लेखक पहले ये कौन थे? राइट आंसर है हमारा ऑप्शन बी तोता कृष्ण गैरोला। इनकी कुछ रचनाएं हैं जो आपको याद रखनी है, पूछी जाती हैं। कौन कौन सी है? प्रेमी पथिक किसकी रचना है? तोता कृष्ण गैरोला की। इसके अलावा तात घनानंद और रचना रंजन, ये सभी रचनाएं, तीनों रचनाएं आपको याद रखनी है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक है फ्रेंड्स, अगला प्रश्न है हमारा, यूरोप की कौन सी नदी कोयला नदी के नाम से जानी जाती है? तो यूरोप की किस नदी को कोयला नदी के नाम से जाना जाता है? राइट आंसर है ऑप्शन बी राइन नदी। और विश्व की सबसे व्यस्त व्यापारिक नदी कौन सी है? वो भी राइन नदी है।
किस ग्रंथ में उत्तराखंड के लिए उत्तर कुरु शब्द का प्रयोग किया गया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार रिपीट हुआ है, ठीक है। उत्तराखंड के लिए उत्तर कुरु शब्द आया है ऐतरेयी ब्राह्मण में, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। बौद्ध साहित्यों में क्या कहा गया है उत्तराखंड को? हिमवंत कहा गया है बौद्ध साहित्यों में। स्कंद पुराण में क्या कहा गया है? तो स्कंद पुराण में उत्तराखंड के लिए केदारखंड और मानसखंड कहा गया है, ठीक है। अगला है, पहली बार सुमन दिवस कब मनाया गया था? तो जो पहली बार सुमन दिवस मनाया गया, ये मनाया गया 25 जुलाई 1946 को, ठीक है। श्रीदेव सुमन की मृत्यु कब होती है? तो 25 जुलाई 1944 को उनकी मृत्यु होती है, चौरासी दिन के अनशन के बाद। अनशन उन्होंने शुरू कब किया था? तो 3 मई 1944 को उन्होंने अनशन शुरू किया और 25 जुलाई 1944 को वो शहीद हो गए थे, ठीक है। और दो साल बाद 1946 में पहली बार मनाया गया सुमन दिवस। अगला है, डॉस का पूर्ण रूप क्या होगा? या डॉस जो है कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन है और इसका पूर्ण रूप होता है डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है, डॉस। अगला है, चित्रगुप्त स्वामी मंदिर जिसे चित्रगुप्त का एकमात्र मंदिर माना जाता है कहाँ स्थित है? जो चित्रगुप्त स्वामी मंदिर ये स्थित है तमिलनाडु के कांची या कांचीपुरम में, ठीक है, कहाँ है? तमिलनाडु में। अगला है, वर्ष 1925 में अल्मोड़ा में, इसको मैं कर देना, अल्मोड़ा में आयोजित विशाल शिल्पकार सम्मेलन की अध्यक्षता किसने करी? तो अल्मोड़ा में आयोजित होता है जो विशाल शिल्पकार सम्मेलन, कई बार पूछा गया है कि इसका आयोजन कब होता है, 1925 में अल्मोड़ा में, और इसके अध्यक्ष करे थे तारादत्त गैरोला ने। अगला है, देहरादून में होम रूल लीग की स्थापना कब की गई? उत्तराखंड के अंदर होम रूल लीग की स्थापना 1914 में की गई और देहरादून में की गई 1918 में स्वामी विचारानंद सरस्वती के द्वारा। अगला है, प्रिंटिंग से पहले पेज का पूर्वावलोकन करने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का प्रयोग किया जाता है? यानी कि अगर आपने कंप्यूटर में कोई टेक्स्ट तैयार किया है, कोई फाइल तैयार किया, आप उसका प्रिंट प्रीव्यू देखना चाहते हैं तो आप किस शॉर्टकट की का प्रयोग करेंगे? कंट्रोल प्लस एफ टू का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। भारत की मुख्य भूमि की तट रेखा की लंबाई कितनी है? तो देखिए मुख्य भूमि की पूछ रहा है, सही आंसर होगा इकसठ सौ किलोमीटर। और जो द्वीप हैं, शहरी द्वीपों को मिलाकर पूछा जाता कि कुल लंबाई कितनी है तट रेखा की, तब होता सात हज़ार पाँच सौ सोलह दशमलव पाँच किलोमीटर, ठीक है। लेकिन अगर मुख्य भूमि की पूछेगा इकसठ सौ। सबसे लंबी तट रेखा वाला राज्य कौन सा है? गुजरात। और कितने राज्य ऐसे हैं जो तट रेखा से हैं या समुद्र से जुड़े हुए हैं? तो नौ राज्य, ठीक है। अगला है, दुमहल लोक नृत्य किस राज्य का है? तो दुमहल लोक नृत्य ये किस राज्य का नृत्य है? ये है हमारे जम्मू कश्मीर का। ऑप्शन डी हमारा सही आंसर है। अगला प्रश्न है, प्रताप इंटरमीडिएट कॉलेज की स्थापना किसने करी? देखिए प्रताप इंटरमीडिएट कॉलेज, इसकी स्थापना नरेंद्र शाह के द्वारा कराई गई। अगर पूछेगा कि प्रताप हाई स्कूल की स्थापना किसने करी, वो कीर्ति शाह ने करी। देखिए जब प्रताप शाह ने यहाँ पे विद्यालय खोला वो था आठवीं तक के लिए, बाद में उसको हाई स्कूल बनाया कीर्ति शाह ने, इंटर बनाया नरेंद्र शाह ने।
अगला है मध्य हिमालय का पुरातत्व किसकी रचना है? तो मध्य हिमालय का पुरातत्व ये रचना है हमारा ऑप्शन बी यशवंत सिंह कटोच की रचना है और इनकी एक रचना बहुत बार एग्जाम में पूछी गई है, उत्तराखंड का नवीन इतिहास। ये किसकी रचना है? ये भी यशवंत सिंह कटोच की है और बहुत जल्दी हम इस किताब को भी कवर करने वाले हैं, इस किताब के नोट्स हम पढ़ने वाले हैं बहुत जल्दी, ठीक है, उत्तराखंड का नवीन इतिहास। अगला प्रश्न है हमारा, श्रमिक आवास किस सैंधव स्थल से प्राप्त हुए हैं? तो श्रमिकों के आवास जो मिले हैं, श्रमिक आवास ये मिले हैं हमें हड़प्पा से। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर है। आज का अंतिम प्रश्न है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल सीट में किसी भी सूत्र के प्रयोग से पहले किस चिन्ह का प्रयोग किया जाना अनिवार्य है? तो अगर आपने माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में काम किया होगा और जब वहाँ पे आप फॉर्मूले लगाते हैं तो सबसे पहले आपको इक्वल टू का साइन लगाना होता है, उसके बिना फॉर्मूला रन नहीं करता। तो राइट आंसर है ऑप्शन सी, बराबर का साइन। तो फ्रेंड्स ये थे हमारा Uttarakhand Mock Test नंबर 11। उम्मीद करता हूँ आपको टेस्ट अच्छा लगा होगा। अगर आपको टेस्ट अच्छा लगा है तो लाइक कर देना वीडियो को, साथ ही अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और साथ ही अपना Score Comment करके ज़रूर बताएं कि आपका Score यहाँ पे कितना रहा, ठीक है। और अगर आप हमारे TELEGRAM ग्रुप में ऐड नहीं हैं तो आप ग्रुप में ऐड हो सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है। साथ ही आप हमारे FACEBOOK- पेज को भी लाइक कर सकते हैं। Thank You friends.